आप देख रहे हैं CRIME STORY.
पौड़ी में भूमियाल देवता कंडोलिया बाबा के मंदिर में हर साल आयोजित होने वाला वार्षिक पूजन आज भंडारे के बाद संपन्न हो गया। इस साल बाबा के वार्षिक पूजन की तिथि 16 जून की थी। 3 दिन चले बाबा कंडोलिया के वार्षिक पूजन में लाखों श्रद्धालुओं ने शिरकत की। पहले दिन चली पूजा में बाबा कंडोलिया ठाकुर के दरबार में पौड़ी के आसपास के लोग निशान चढ़ाने गए और बाबा से गांव के सुख शांति की कामना की। आपको बताते चले कि कंडोलिया ठाकुर को भूमि का देवता माना जाता है। मान्यता है कि जो भी श्रद्धालु सच्चे मन से बाबा कंडोली के दरबार में माथा टेकता है उसकी सभी मनोकामनाएं जल्द पूर्ण हो जाती हैं। कई सालों से बाबा कंडोलिया के दरबार में वार्षिक पूजन का कार्यक्रम निरंतर किया जा रहा है, जिसमें पौड़ी के साथ साथ आसपास के सभी गांव के लोग भाग लेते हैं। वार्षिक पूजा के अंतिम दिन विशाल भंडारे का आयोजन किया जाता है। भंडारे में लाखों की तादाद में लोग पहुंचकर बाबा ठाकुर का भोग ग्रहण करते हैं। इस बार के बाबा के वार्षिक पूजन की खास बात ये रही कि पौड़ी के प्रवासी जो कि देश के अन्य हिस्सों में बस गए थे, वे लोग भी इस बार वार्षिक पूजन के लिए अपने अपने गाँव पहुंचे।
गांव से आई हूँ। बेसिकली मैं समर वेकेशंस में हर साल यहाँ पे आती हूँ, ये मेरा होम टाउन है। तो यहाँ पे तो कंडोलिया का जब भी भंडारा वगैरह होता है तो मोस्टली हमेशा ही आते हैं। कई बार बाई चांस छूट जाता है। एंड यहाँ का जो वेदर है, क्लाइमेट है, बहुत अच्छा है। It is so amazing and weather was so mesmerizing weather.
यहाँ पर देखिए, कंडोलिया देव जो हैं पौड़ी के भूमियाल देव कहलाते हैं। हर साल यहाँ जो है भंडारा बड़े पैमाने पर किया जाता है। यहाँ के इस भंडारे के लिए तैयारियाँ करीब 2 महीने पहले से हो जाती हैं। उसके लिए सभी लोग अपनी सेवाएं देते हैं और हर साल कंडोलिया देव के दर्शनों के लिए हर साल जो है साल दर साल भीड़ बढ़ती जा रही है।